दोस्तों मोटो कंपनी ने इंडिया के अंदर अपने एक और नए स्मार्टफोन को लॉन्च कर दिया जिसका नाम है moto G forty two smartphone, और इसे हम कंपेयर करेंगे इसके बड़े भाई के साथ में जो कि है moto G fifty two smartphone. और आपको बताएंगे कि दोस्तों दोनों स्मार्टफोन में से किसका कैमरा ज्यादा बढ़िया है, किसकी डिस्प्ले ज्यादा बढ़िया है, या ओवरऑल कौन सा फोन यहाँ पर ज्यादा अच्छा परफॉर्म करता है। और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो की शुरुआत करते हैं। और सबसे पहले हम बात करेंगे दोनों स्मार्टफोन की डिस्प्ले की। तो आपको बता दूं कि जी फोर्टी टू के अंदर हमें सिक्स पॉइंट फोर इंचेस की full H D plus AMOLED display दी गई है जो कि साठ हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करती है। और वहीं दूसरी तरफ जी फिफ्टी टू के अंदर हमें सिक्स पॉइंट सिक्स इंचेस की full H D plus P OLED display दी गई है जो कि नाइंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करती है। यानी कि दोस्तों डिस्प्ले यहां पर भाई साहब कंटेंट वॉचिंग के हिसाब से ना मोटो जी फिफ्टी टू की ही बढ़िया है। और वहीं अगर हम बात करें पिक्सल डेंसिटी की तो यहां पर जी फोर्टी टू के अंदर है चार सौ नौ पी पी आई की, वहीं दूसरी तरफ जी फिफ्टी टू के अंदर है चार सौ दो पी पी आई की। साथ ही दोस्तों दोनों स्मार्टफोन का एस्पेक्ट रेशियो है ट्वेंटी रेशियो नाइन। और अगर मैं यहां पर बात करूं वाटर रेजिस्टेंट की तो दोनों स्मार्टफोन यहां पर I P fifty two rating के साथ में आते हैं। और अब बात करते हैं दोस्तों ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो आपको बता दूं कि दोनों स्मार्टफोन यहां पर out of the box Android twelve के साथ में आते हैं जो कि नियर स्टॉक एंड्रॉइड पर बेस्ड है। यानी कि दोस्तों ऑपरेटिंग सिस्टम और यू आई के हिसाब से यहां पर भाई दोनों स्मार्टफोन बेस्ट हैं। और वहीं अगर हम बात करें चिपसेट की तो दोनों स्मार्टफोन के अंदर हमें Snapdragon six eighty four G chipset दिया गया है जो कि सिक्स नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है। ये चिपसेट दोस्तों डे टू डे परफॉर्मेंस के हिसाब से बढ़िया है, नॉर्मल गेमिंग भी आप इस पे काफी आराम से कर पाएंगे। और वहीं अगर मैं बात करूं एंटुटू स्कोर की तो यहां पर मोटो जी फोर्टी टू का आता है दो लाख पैंतालीस हजार के करीब, वहीं दूसरी तरफ जी फिफ्टी टू का आता है दो लाख सत्तर हजार के करीब। यानी कि दोस्तों एंटुटू स्कोर के मामले में भी यहां पर दोनों स्मार्टफोन प्राइस पॉइंट के अकॉर्डिंग बढ़िया है। और अब बात करते हैं दोस्तों बैक कैमरा सेटअप की, तो आपको बता दूं कि दोनों स्मार्टफोन के बैक में हमें ट्रिपल कैमरा का सेटअप दिया गया है और जो बैक कैमरा सेटअप है वो भी सेम ही है। यानी कि जो मेन कैमरा वो है पचास मेगापिक्सल का, ultra wide plus depth camera है आठ मेगापिक्सल का और जो मैक्रो कैमरा वो है दो मेगापिक्सल का। भाई कैमरा सेटअप में ना मोटो वाले ने सही में काम किया है क्योंकि इस प्राइस पॉइंट पे अल्ट्रा वाइड कैमरा देना भाई सही में बढ़िया बात है। और वहीं अगर मैं बात करूं मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्डिंग की तो दोनों स्मार्टफोन के बैक कैमरा से आप मैक्सिमम टेन एटी पिक्सल तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। और अब बात करते हैं दोस्तों फ्रंट कैमरा की, तो आपको बता दूं कि दोनों स्मार्टफोन के फ्रंट में हमें सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है जिससे आप मैक्सिमम टेन एटी पिक्सल तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। यानी कि भाई सेल्फी लवर्स के हिसाब से यहाँ पर दोनों स्मार्टफोन बेस्ट हैं। और वहीं अगर बात की जाए बैटरी की तो दोनों स्मार्टफोन के अंदर हमें पांच हजार एम एच की बड़ी बैटरी दी गई है। एक दिन का बैटरी बैकअप आपको आराम से मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होने वाली। लेकिन फास्ट चार्जिंग में यहां पर फर्क है क्योंकि मोटो जी फोर्टी टू यहां पर सिर्फ बीस वोट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है, लेकिन वहीं दूसरी तरफ जी फिफ्टी टू तीस वोट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। यानी कि दोस्तों फास्ट चार्जिंग के मामले में यहां पर मोटो जी फिफ्टी टू ही विनर है। और वहीं दोस्तों अगर हम बात करें नेटवर्क कनेक्टिविटी की तो दोनों स्मार्टफोन यहां पर फोर जी कनेक्टिविटी के साथ में आते हैं। साथ ही दोनों स्मार्टफोन यहां पर एन एफ सी को भी सपोर्ट करते हैं। और अगर बात की जाए यहां पर three point five M M jack की तो वो दोनों स्मार्टफोन के अंदर हमें दिया गया है। साथ ही दोस्तों आपके म्यूजिक लिसनिंग एक्सपीरियंस को बढ़िया बनाने के लिए यहाँ पर दोनों स्मार्टफोन स्टीरियो स्पीकर के साथ में आते हैं, जो कि अच्छी बात है। और वहीं अगर हम बात करें सिक्योरिटी की, तो दोनों स्मार्टफोन के अंदर हमें side mounted fingerprint sensor plus face unlock भी देखने को मिल जाता है। और अब लास्ट में बात करते हैं दोस्तों दोनों स्मार्टफोन की प्राइसिंग की, तो आपको बता दूं कि Moto G forty two के चार प्लस चौसठ जीबी वेरिएंट की कीमत है चौदह हजार रुपए। वहीं दूसरी तरफ Moto G fifty two के चार प्लस चौसठ जीबी वेरिएंट की कीमत है चौदह हजार पांच सौ रुपए। बाकी दोस्तों पसंद आपकी है कि आपको दोनों स्मार्टफोन में से किस वाले को बाय करना है, Moto G forty two को या G fifty two को, कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलिएगा। और अगर मैं यहाँ पर अपना पॉइंट ऑफ व्यू दूं दोनों स्मार्टफोन के लिए, तो भाई मैं तो यार यहाँ पर पांच सौ रुपए एक्स्ट्रा खर्च करके Moto G fifty two की तरफ ही जरूर से जाना चाहूंगा, क्योंकि ऑलमोस्ट सारे स्पेसिफिकेशन सेम ही है, लेकिन जो कंटेंट वॉचिंग के लिए डिस्प्ले है वो पी ओलेड भाई बढ़िया मिल रही है, प्लस तीस वोल्ट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिल रहा है। पांच सौ रुपए में और क्या चाहिए एक्स्ट्रा में। तो बस दोस्तों ये थी मेरी राय इन दोनों स्मार्टफोन्स के लिए। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलेगा। और साथ ही दोस्तों अगर आप इन दोनों स्मार्टफोन में से किसी वाले को भी बाय करना चाहते हैं तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप इन्हें बाय कर सकते हैं। और साथ ही दोस्तों स्मार्टफोन से रिलेटेड ऐसे इंटरेस्टिंग कंपैरिजन देखने के लिए हमारे चैनल Gadgets Point को जरूर सब्सक्राइब कीजिए।